पड़ेटा दिपक पड़ेटा उट सुबहा हो गया जगिंगे जाना है ना आप याईपीएस के लिए प्रिपर है ना सोने दू दादू बस दो गंटा सोने थो ठोड़ा अब बेटा हुट अभी सुबहें के छे बज गए है हुट रहां दादू अब जाए है में आता हम एक पांस नग में कि ने दद्दू और ने हुपागा मेरे से आप जाएए और ने होगा बस इतना ही आज के लिए अरे बेटा क्या हुआ बस इतने में ठग गए बस आधा किलोमेटर ही तो हुआ ना और दो तिन किलोमेटर गवड़ना है और तभी जाके तुम आई पीस बनता होगे फीट होगे तो हीट होगे ना और जादू आप यह कैसे कर पाते हैं आप तो 70 प्लस होगे और मैं तो बस 25 क कैसे कर पते हैं पर बेरे से यह बस नहीं हो रहा है अरे बेटा हमें 70 हो गया तो क्या हुआ अभी भी हम युबख है अभी हमार तो साल बस 20 ही है ना तो इसमें क्या हुआ अरे बेटा हम जो युबख है ना और उसका राज हमें घर में जाके बताएंगे तो दादा जी आप सुवह बताये थे कि आप भी आप अभी भी सब्तर साल में 25 इवाजे से रे पार है और आप अभी तंद्रुस थे और सब्तर साल में भी आप तीन-चार किलो मुटर दोड लेते हैं उसका राज बताएंगे बोलके बोले थे तो उसका राज बताये ना तो बेटा चलो थो खोन ओर आज न तुम्हें बताता हूं कि जो मैं आज सतर साल में भी इतना तंदरुस कैसा हूं इचैने विवां थे तब हम एशा आपके तरान जीवन सब्सक्राइब पहले सी जीवन साली सेंट उसें हैं तो हम पहले क्या करते थे शुबा जन्दी उठते थे और हमारा जो खाना पीना सोना उठना तो उसमें पुरह संतुलित था तो उस जीवन सहली में सुधार लाना है तो चालो मैं आपको बताता हूँ वह जीवन सहली में क्या क्या और कैसे सुधार लाना है रात को जल्दी सोना है और सुबा जल्दी उठना है और उसके साथ रोजाना हमें एक्सरसाइज भी करना है और सबसे बड़ी बात कि जंक फूर्ट से भी हमें आपने आपको दूर रखना है और सुबा रात को जल्दी सोए और सोने के टाइम पे मोबाइल, लाप्टाप, कम्पूटर का इस्तमाल ना करे तो दोस्तों मेरे दादाजी की तरह 70 साल में भी विवाजे से रहने के लिए जो हमें दादा जी अभी बताए हमें वो फॉलो करना है तो चलो आज से हमें सुष्ट रहना और तंदूर्स रहने के लिए अपना जीवन सली को चेंज करना है आपना जो लाइश्टाल है उसमें बहुत सारा बदलाव लाना है तो मेरे दादा जी को फॉलो कीजिए और उनके तरह सुस्त और तंदूर्स हो जाईए कि अधारे